हेलो डियर स्टूडेंट वेलकम टू माई चैनल बॉटन इन एजी वे तोड़े वी विल डिस्कस अबाउट था फाइटो हॉर्मोन्स फाइटो हॉर्मोन्स होते क्या हैं और इनकी कौन-कौन सी टाइप से यही डिस्कस करेंगे इस वीडियो में तो सब फस्ट फॉल मीनिंग फाइटो हॉर्मोन्स फाइटो हॉर्मोन्स दो वर्ड से मिलके बना होता है फाइटो प्लस हॉर्मोन्स फाइटो मतलब प्लांट सो सेकंड हॉर्मोन मतलब कि प्लांट हॉर्मोन्स के बारे में बढ़ रहे हैं हम लोग चीक हैं तो प्लांट हॉर्मोन्स जो होते हैं उनके अलग और भी नाम से हम उसको बुलाते हैं और नाम कौन से होते हैं हम इसको plant growth regulator भी बोल सकते हैं और plant hormone भी बोल सकते हैं और तीसा phyto hormone भी बोलते हैं fine, next है definition of phyto hormones definition में phyto hormones को ध्यान से सुनना कि यूँकि मैंने बहुत easy way में लिखा है phyto hormones जो होते हैं वो as a chemical substance होते हैं जो की naturally produce होते हैं plant के अंदर चीक हैं और ये एक जगह से दूसरे जगह पे translocate करने की capability रखते हैं एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं और ये बहुत सारे physiological reaction में participate करते हैं उसको regulate करते हैं और इनकी concentration low में भी ये बहुत अच्छे से काम करते हैं then phyto hormones जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं एक होते stimulator या फिर regulator और दूसरे होते हैं inhibitor जो stimulator होते हैं उनकी again तीन टाइप्स हैं first of auxin second is gibberlin and third is cytokine auxin और gibberlin दोनों के दोनों cell elongation में help करते हैं जो की inhibit करता है जो की inhibit करता है ग्रोथ को that is ethylene thanks for watching the video please share, like and subscribe the channel